वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, वीडियो में जो भी विंडोज और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ट्रिक्स दिखाई जाती है वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस से, सीखने के मकसद से दिखाई जाती है। हम किसी भी तरह की इलीगल एक्टिविटी के लिए इन्हें इस्तेमाल करने की सलाह नहीं देते। आप यदि कभी किसी को नुकसान पहुंचाने के मकसद से इन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं तो आप पर कोई भी उचित कानूनी कार्रवाई हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूं
कि कैसे आप विंडो 11 के लेटेस्ट वर्जन 24H2 को इसकी रिलीज से पहले ही Download करके Install कर सकते हैं और इसके न्यू Features को चेक कर सकते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप इसे Download करने के बाद वर्चुअल मशीन में ही Install करके चेक करें, क्योंकि इस बिल्ड के अंदर बहुत सारे बग्स हो सकते हैं जो अभी फिक्स नहीं किए गए हो। तो इस विंडो को Download करने के लिए हम सबसे पहले अपने ब्राउज़र को ओपन करेंगे और ब्राउज़र को ओपन करने के बाद हम वहां सर्च करेंगे Microsoft फ्लाइट हब और सर्च रिजल्ट्स में जो फर्स्ट वेबसाइट हमें शो होगी flight hub window insider program, हम इस पर क्लिक करेंगे और इसे अपने ब्राउज़र में ओपन कर लेंगे। यहाँ इस पेज पर आप देख सकते हो active development 26200 series build for window 11 24H2 और active development 23000 series build for window 11 23H2। तो इस पेज पर हम नीचे आएंगे और चेक करेंगे जो लेटेस्ट ISO फाइल अभी अवेलेबल है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जो लेटेस्ट ISO फाइल है वह मार्च 13 2024 की है, जो कि कनेरी और देव दोनों ही चैनल पर अवेलेबल है। आप इस फाइल को यहाँ से सीधे इस ISO फाइल के लिंक पर क्लिक करके Download कर सकते हो या फिर आप इस बिल्ड से रिलेटेड Updates को देखना चाहते हो तो आप इनमें से किसी भी लिंक पर क्लिक करके नेक्स्ट पेज पर जा सकते हो। यहाँ आपको इस बिल्ड से रिलेटेड सारी Updates पढ़ने को मिल जाएगी कि क्या-क्या Updates इस बिल्ड में किए गए हैं। आप इस पेज को नीचे स्क्रॉल करके सारी जानकारी ले सकते हो। फिलहाल हम डायरेक्ट इस ISO फाइल को Download करेंगे। इसके लिए हम इस पेज पर ऊपर आएंगे और ऊपर आने के बाद Download हेयर इस लिंक को क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको पेज लोडिंग कुछ ऐसा शो होगा और आप फिर विंडो इनसाइडर प्रीव्यू Download इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ इस पर आने के बाद आपको इसे पहले अपने Microsoft अकाउंट से साइन इन करना पड़ेगा, जिसके लिए आप इस पेज पर ऊपर आएंगे और यहाँ इस आइकॉन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद Microsoft sign in page open हो जाएगा। इसके बाद आप अपना Microsoft अकाउंट आईडी और पासवर्ड डालकर साइन इन बटन को क्लिक करेंगे। उसके बाद यह Microsoft प्रीव्यू Download किए वेब पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पर आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आपको यहाँ सिलेक्ट एडिशन इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप विंडो 11 इनसाइडर प्रीव्यू कनेरी चैनल इस ISO फाइल को सिलेक्ट करेंगे और फिर कंफर्म बटन को क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ फिर लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है।
फिर कंफर्म बटन को क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ विंडो 11 क्लाइंट इनसाइडर प्रीव्यू बिल्ड 2680 उसका चौंसठ बिट Download ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस 64 बिट Download बटन पर क्लिक करेंगे, आपके कंप्यूटर में यह ISO फाइल Download होने शुरू हो जाएगी। इस फाइल के Download होने के बाद आप Download फोल्डर में जाएंगे। ये फाइल लगभग 4.76 गीगाबाइट की फाइल होगी। अब यदि आपको ये चेक करना है कि फाइल में विंडो 11 के कौन-कौन से एडिशन अवेलेबल है तो आप इस फाइल पर डबल क्लिक कीजिए, जिससे ये फाइल एक ड्राइव में माउंट हो जाएगी। जब इस ISO इमेज की सारी फाइल्स और फोल्डर आपके सामने आ जाएं, तो आप सोर्सेज डायरेक्टरी में जाइए और फिर नीचे स्क्रॉल करके देखिए कि इसके अंदर install dot vim file available है या Install डॉट ई एस डी। उसके बाद आप रन विंडो ओपन कीजिए और उसमें टाइप कीजिए सी एम डी, उसके बाद कंट्रोल प्लस शिफ्ट दबाकर इंटर कर दीजिए। उसके बाद आप येस बटन को क्लिक कीजिए, जिससे आपके कंप्यूटर में कमांड प्रॉम्प्ट एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप ये कमांड टाइप कीजिए D I S M space forward slash get hyphen win info space forward slash vim file colon A colon backward slash sources backward slash install dot vim और एंटर कर दीजिए, जिससे आपको इस ISO फाइल के अंदर जितने भी विंडो के एडिशन अवेलेबल है सभी शो हो जाएंगे। आप इस ISO फाइल में देख सकते हैं विंडो 11 के 11 एडिशन इसमें दिए गए हैं। यदि आप किसी एक स्पेसिफिक इंडेक्स को चेक करना चाहते हैं तो आप इसी कमांड के पीछे फॉरवर्ड स्लैश और फिर उस इंडेक्स का नंबर डालकर इंटर कर दीजिए, तो आपको उस एक एडिशन की पूरी डिटेल्स मिल जाएगी। जैसे मैंने यहाँ इंडेक्स 10 इंटर किया है तो आप यहाँ देख सकते हैं इस इंडेक्स के अंदर विंडो 11 प्रो फॉर वर्कस्टेशन जो कि इसका नाम है, डिस्क्रिप्शन, साइज कितना है, इसका वर्जन और इस इंडेक्स से रिलेटेड सभी जानकारी आपको यहाँ दी गई है। तो इस तरह से आप किसी एक स्पेसिफिक इंडेक्स को भी चेक कर सकते हैं। अब हम इस न्यू विंडो एडिशन को अपनी वर्चुअल मशीन के अंदर Install करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले अपना वर्चुअल बॉक्स ओपन करते हैं और यहाँ आने के बाद हम एक नई वर्चुअल मशीन क्रिएट करेंगे। इसके लिए न्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ हम अपनी वर्चुअल मशीन का नाम इंटर कर देते हैं, विंडो 11 24H2। उसके बाद हम ISO इमेज को Download फोल्डर से सेलेक्ट करके ओपन करते हैं। उसके बाद स्किप एन अटेंडेड इंस्टॉलेशन इसको सेलेक्ट करके नेक्स्ट करते हैं। यहाँ से आप रैम को एडजस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। उसके बाद मिनिमम 80 जीबी स्पेस की रिक्वायरमेंट है, लेकिन हमारे सी ड्राइव में इतना स्पेस नहीं है, तो हम एक बार स्पेस चेक कर लेते हैं। बासठ जीबी स्पेस हमारे सी ड्राइव में अवेलेबल है, तो हम 50 जीबी की एक वर्चुअल हार्ड डिस्क क्रिएट कर लेते हैं। नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं, फिनिश बटन को क्लिक करते हैं। वर्चुअल मशीन क्रिएट हो चुकी है। अब हम अपनी वर्चुअल मशीन को स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ ऊपर व्यू पर क्लिक करके आप इस विंडो को फुल स्क्रीन या स्केल मोड पर सेट कर सकते हैं।
हम इसे स्केल मोड पर सेट कर लेते हैं। विंडो का इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया है। आप यहाँ देख सकते हैं इंस्टॉलेशन की विंडो में भी कुछ बदलाव किए गए हैं। हम यहाँ से लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हमारी लैंग्वेज यही है इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट। तो उसके बाद हम नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। यहाँ नेक्स्ट स्क्रीन पर है कीबोर्ड सेटिंग, इसे भी हम डिफ़ॉल्ट छोड़कर नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। इसके बाद हमें यहाँ ऑप्शन मिलते हैं Install विंडो 11 और रिपेयर माई पीसी। हम Install को सेलेक्ट करके I agree everything will be deleted including file, apps और सेटिंग, इसे सेलेक्ट करके नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। इसके बाद I don't have product key, इसे क्लिक करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ देखने को मिलता है we are getting a few things ready. इसके बाद आपको यहाँ विंडो के एडिशन शो होंगे। यहाँ हम विंडो 11 प्रो को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको application notice and licence term ये देखने को मिलता है। आप एक्सेप्ट बटन को क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ एक न्यू सिंपल से स्टाइल में ये सभी ऑप्शंस एक साथ नीचे की अपेक्षा ऊपर देखने को मिलेंगे। Microsoft ने इस इंस्टॉलेशन विंडो को बड़ा ही सिंपल रखा है। अभी हम अपनी हार्ड डिस्क को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद क्रिएट पार्टीशन इस बटन पर क्लिक करके अप्लाई बटन को क्लिक करेंगे। थोड़ा वेट करेंगे, उसके बाद हमारी वर्चुअल डिस्क में पार्टीशन क्रिएट हो जाएंगे। हम नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे। उसके बाद रेडी टू Install आपको दिखाई देगा। आप Install बटन को क्लिक करेंगे और आपके कंप्यूटर में विंडो 11 24H2 install होना स्टार्ट हो जाएगी। इस प्रक्रिया में थोड़ा समय लगेगा, इसलिए आप विंडो की फाइल्स के 100% कॉपी होने का वेट करें। उसके बाद आपका पीसी रीस्टार्ट होगा और आपको कंट्री सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ इस लिस्ट से स्क्रॉल डाउन करके आप अपनी कंट्री सेलेक्ट करें। मैं इंडिया से हूँ तो इसलिए मैं इंडिया सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आप यस बटन को क्लिक करें। उसके बाद आपको इस तरह से यह विंडो दिखाई देगी। Let's connect you to a network, install driver. यदि आपका पीसी इंटरनेट से कनेक्ट नहीं है तो आप उसे इंटरनेट से कनेक्ट कर ले। उसके बाद नेक्स्ट बटन को क्लिक करें। फिर लेट्स नेम योर डिवाइस, यहाँ अपने डिवाइस के लिए एक नाम टाइप करें और उसके बाद नेक्स्ट बटन को क्लिक करें। फिर आपको यहाँ दिखाई देगा सेटअप फॉर पर्सनल यूज़ और setup for work for school. यदि आप setup for personal use select करते हैं तो आपको अपने Microsoft अकाउंट से से लॉगिन करना पड़ेगा, क्योंकि अब से पहले के वर्जन्स में हम Microsoft साइन इन पेज पर no at the rate thank you dot com type करके नेक्स्ट करते थे और उसके बाद कोई भी पासवर्ड एंटर करके जब साइन इन बटन को क्लिक करते थे तो हमें शो होता था ऊप्स समथिंग्स वेंट रॉन्ग, और उसके बाद नेक्स्ट करने पर हमें लोकल अकाउंट क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाता था। लेकिन विंडो के इस वर्जन 24H2 में इसे फिक्स कर दिया गया है। इसमें हम फिर से Microsoft साइन इन पेज पर ही रीडायरेक्ट हो जाते हैं।
यदि आप Microsoft अकाउंट से लॉगिन करना चाहते हैं तो अपने Microsoft अकाउंट से लॉगिन कर ले, और यदि आप एक लोकल अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं और किस तरह से आप Microsoft अकाउंट साइन इन को यहाँ बाईपास कर सकते हैं, वह वीडियो डिस्क्रिप्शन में है और ऊपर आई बटन में भी मैंने उस वीडियो का लिंक डाल दिया है। आप क्लिक करके स्टेप्स को फॉलो करके Microsoft साइन इन को बाईपास कर सकते हैं। मैं इस प्रक्रिया को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ Microsoft साइन इन को बाईपास कर दिया है और मैं इस विंडो में एक लोकल यूज़र अकाउंट क्रिएट कर रहा हूँ। मैं अपना नाम एंटर करता हूँ, नेक्स्ट बटन को क्लिक करता हूँ। आप यहाँ पासवर्ड देना चाहे तो दे सकते हैं, वरना इसे ब्लैंक छोड़कर आप नेक्स्ट बटन को क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ choose privacy setting for your device में इन सभी ऑप्शंस को नो करके एक्सेप्ट बटन को क्लिक कीजिए। आपकी विंडो इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगी और आप अपने डेस्कटॉप पर आ जाएंगे। यहाँ डेस्कटॉप पर आकर आप देख सकते हैं नीचे कोने में window 11 pro insider preview evolution copy build 26080। अभी हम स्टार्ट बटन पर राइट क्लिक करते हैं, सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद हम सिस्टम पर क्लिक करते हैं और फिर राइट साइड के ऑप्शंस में सबसे नीचे अबाउट पर क्लिक करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं विंडो 11 24H2 installation date आपको यहाँ दिख रही होगी, OS build 26080। फिर से हम सिस्टम में जाते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं विंडो अभी Activate नहीं है, नो Activate शो हो रहा है। तो इसे आप Microsoft के डिजिटल लाइसेंस से Activate कर सकते हैं। Activation process के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इसके सभी Features को चेक करने के लिए मैंने भी इस विंडो को Activate कर लिया है। आप देख सकते हैं मेरी विंडो अभी यहाँ Activate शो हो रही है। अब हम इस वर्जन के अंदर कुछ न्यू Features को देखेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप पर यहाँ एक टेक्स्ट फाइल है। जब मैं इस फाइल पर राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ आपको कुछ बदलाव देखने को मिलेंगे। पहले के वर्जन में यहाँ ऊपर सिर्फ ये आइकन्स दिए हुए थे, लेकिन विंडो के इस वर्जन में इन आइकन्स के साथ साथ उनके नाम भी यहाँ दे दिए गए हैं, जैसे कट, कॉपी, रीनेम, डिलीट आदि। अब मैं आपको इसी विंडो 11 के ओल्ड वर्जन 22H2 का यही मेनू दिखाता हूँ। यहाँ डेस्कटॉप पर जब मैं इस टेक्स्ट फाइल पर राइट क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं इस वर्जन में आपको सिर्फ आइकॉन ही मिलते थे। तो इस न्यू वर्जन में ये बहुत ही अच्छा बदलाव किया गया है, जिससे एक न्यू यूज़र भी आइकॉन के साथ साथ नीचे दिए गए टेक्स्ट को पढ़ के पता कर सकता है कि यह आइकॉन किस काम के लिए है।
सेकंड न्यू Features जो इस विंडो 11 24H2 में दिया गया है वह है कि पहले के वर्जन्स में जब हम किसी भी फाइल या फोल्डर को कंप्रेस करते थे तो सिर्फ हमें जिप फाइल में कंप्रेस करने का ऑप्शन मिलता था, लेकिन अब हम यदि किसी फाइल पर राइट क्लिक करके कंप्रेस टू में जाएं तो हमें जिप फाइल के साथ साथ सेवन जिप और तर फाइल में भी कंप्रेस करने का ऑप्शन विंडो 11 के इस वर्जन में दे दिया गया है। और यदि हम नीचे एडिशनल ऑप्शंस पर क्लिक करें तो हम यहाँ पर आर्काइव फॉर्मेट के साथ साथ कंप्रेशन मेथड और कंप्रेशन लेवल को भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब हमें फाइल्स को कंप्रेस करने के लिए किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की आवश्यकता विंडो के इस न्यू वर्जन में नहीं पड़ेगी, जबकि विंडो 11 के ओल्ड वर्जन्स और इससे पहले विंडो के एडिशन में हमें सिर्फ कंप्रेस तो जिप फाइल का ऑप्शन ही मिलता था। जैसे विंडो 11 22H2 में इस मेन्यू में आप देख सकते हैं कंप्रेस टू जिप का ऑप्शन ही अवेलेबल है। नेक्स्ट न्यू Features के लिए हम सच में टाइप करते हैं CMD और कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ हम एक कमांड टाइप करते हैं power C F G space hyphen H space off और एंटर बटन को प्रेस करते हैं। तो आप यहाँ पढ़ सकते हैं this command requires administrator privileges. तो इसके लिए अब मुझे कमांड विंडो को फिर से एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ओपन करना पड़ेगा और उसके बाद ये कमांड टाइप करके फिर उसे एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। तो ये कमांड एग्जीक्यूट हो जाएगी। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटर विंडो के अंदर कमांड एग्जीक्यूट हो गई है, लेकिन यदि आपने विंडो 11 का ये न्यू वर्जन 24H2 install किया हुआ है तो आप नॉर्मल CMD विंडो से भी इस कमांड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। हम इस एडमिनिस्ट्रेटर विंडो को क्लोज करते हैं और फिर से नॉर्मल CMD विंडो को ओपन कर लेते हैं। यहाँ हम टाइप करेंगे सुडो यानी कि सुपर यूजर डू और उसके बाद स्पेस देकर अपनी वही command power C F G space hyphen space off ये टाइप करेंगे, एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो आपको ये मैसेज देखने को मिलेगा, sudo is disable on this machine to enable it go to the developer setting page in the setting app. तो यहाँ पर डेवलपर सेटिंग पेज एक लिंक दिया गया है जिससे आप कंट्रोल दबाकर क्लिक करेंगे, जिससे आप डेवलपर ऑप्शंस में आ जाएंगे। उसके बाद आप थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और इनेबल सुडो इसे यहाँ से ऑन कर देंगे। फिर आपको एक वार्निंग शो होगी, running the sudo command could expose your device and personal data to security risk और harm your device. Enable this sudo command फिर से पूछा जाएगा, आप यस बटन को क्लिक करेंगे जिससे आपके कंप्यूटर में सुडो कमांड इनेबल हो जाएगी।
इसके बाद configure how sudo run application, इसे हम न्यू विंडो से चेंज करके इनलाइन कर देंगे। इसके बाद हम फिर से विंडो में आएंगे और अपनी इस कमांड को फिर से टाइप करेंगे और एंटर बटन को प्रेस करेंगे। फिर आपको यूज़र अकाउंट कंट्रोल का पॉपअप दिखाई देगा। Do you want to allow this app to make change to your device? आप येस प्रेस करेंगे। आपके कमांड प्रॉम्प्ट पर बिना किसी एडमिनिस्ट्रेटिव प्रिविलेज के कमांड एग्जीक्यूट हो जाएगी। तो विंडो 11 24H2 के इस न्यू वर्जन में सूडो कमांड को भी आप यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा और एक न्यू Features जो इस न्यू विंडो 11 24H2 में दिया गया है वह है एंड टास्क। अभी हम टास्क बार में किसी ओपन एप्लीकेशन के आइकॉन पर राइट क्लिक करते हैं तो हमें वहां क्लोज विंडो का ऑप्शन मिलता है और यदि हमें और टास्क करना हो तो हमें टास्क मैनेजर में जाकर उसे एंड टास्क करना पड़ता है। लेकिन विंडो 11 24H2 के इस न्यू वर्जन में आप सेटिंग में जाए और सेटिंग में जाकर सिस्टम पर क्लिक कीजिए। सिस्टम में आने के बाद डेवलपर सेटिंग्स को ओपन कीजिए और यहाँ से एंड टास्क को ऑन कर दीजिए। अब आप टास्क बार में किसी भी एप्लीकेशन के आइकॉन पर राइट क्लिक करेंगे तो आपको एंड टास्क का बटन यहाँ मिल जाएगा, जिससे आपको किसी भी एप्लीकेशन को एंड टास्क करने के लिए अब फाइल मैनेजर में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। क्योंकि अब से पहले के एडिशंस में हमें जब कभी भी किसी एप्लीकेशन को एंड टास्क करना होता था तो हम टास्क मैनेजर को ओपन करते थे और उस एप्लीकेशन पर राइट क्लिक करके फिर हम एंड टास्क बटन को क्लिक करते थे। तो इस न्यू विंडो वर्जन में यह एंड टास्क का शॉर्टकट ऐड कर दिया गया है। एक और नया ऑप्शन जो इस न्यू विंडो वर्जन में दिया गया है, जब हम टास्क बार में यहाँ नीचे नेटवर्क आइकन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ मैक्सिमम हमें सिक्स ऑप्शन देखने को मिलते थे, लेकिन इस विंडो में यहाँ स्क्रॉलिंग ऑप्शन दे दिया गया है, जिससे स्क्रॉल करके नेक्स्ट पेज पर हम और ऑप्शंस को भी देख पाएंगे। इसके अलावा विंडो के सभी ओल्ड एडिशंस में वाईफाई लिस्ट को रिफ्रेश करने का बटन अभी तक नहीं दिया गया था, और जब कभी भी हमें वाईफाई लिस्ट को रिफ्रेश करना पड़ता था तो हमें बार-बार उसे लिस्ट को बंद करके ओपन करना पड़ता था। लेकिन अब न्यू विंडो 11 24H2 में Microsoft ने वाईफाई लिस्ट रिफ्रेश बटन को ऐड कर दिया है। तो आज के वीडियो में आपने देखा कि कैसे आप विंडो 11 के लेटेस्ट वर्जन 24H2 को इसकी रिलीज से पहले Download करके अपने कंप्यूटर में Install कर सकते हैं और इसके न्यू Features को चेक कर सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।